तुम कैंट चैलो दोस्तों मारे यूट्यूब चैनल में आप लोगे स्वाट थे आये हम आज क्राफ टन अब इस्टोलेशन करना आपको सिख्याते हैं यह 1200 mm में है और यह हमारा क्रॉप्टन का है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले यह हमारा इसका ब्लेड यानी पत्ती है और हम सीघाब करे आपक दें यह लोगती है और यह हम इसको उसका सामान कर दिया है हैं और इसके साथ में मिला है और कवर कैप फाइप और कुछ स्कूरूप और क्लैम्प है कि हमारा मोटर हो गया चलिए हम पटाक से इसको खोल के इसको लगाते हैं एक फिटर बाहर निकल के इसको अंदर टाल लेते हैं और हम स्कूरूप सारे खोल के इसका ब्लेड लगाएंगे इसमें और दोस्तों आप एक बात पर थेहन देजिए यह जो आसर आपको दिख रहा है ना इस वासर को नीचे के तरफ रहेगा इसके उपर ब्लेड लगेगा ना कि इसको उपर लगाना है क्योंकि बहुत लोग इसे निका टाइब सेहर जरूर करें इसी तरीके से हम सारा उस्कूरूप को खोल लेते हैं फिर इसके बाद इसमें सारा तीनों ब्लेट को लगा कि फटा फटा पो टाइट करके फिर आगे दिखाते हैं कर दो दो आगे को कि अगया हुआ है चलिए हमारा यह भी हो गए तीनों पत्ती लग गई आप हम आपको दिखाते हैं कनेक्शन किस में करना है कभ देख सकते हैं यह मारे इसी दोनों में रहेगा उपर और नीचे वाले में यह और इस में इसी दोनों में हमारा मेंकनेक्सिन रहे गा नए पहले से बना होगा है इसी मेरा लगाना है मुझे हमने भिले इसके कैब को डाल लेंगे तरह दर्चिकलय करें इससका ब्रांड का नेम गाइव ज़ुल और यह हमारा नीचे का कबर है क्योंकि पहले हम इसको लगा लेंगे चलिए यह भी हमारा दूनों हो गया है अब हम वायर को साइड से निकाल लेते हैं हमारा वायर निकल गया अब हम फैन लगाएंगी इसमें को फैन को फटाक से लगाके दोस्तों ध्यान देजी कि इसका स्कूरूप अच्छी तरह से टाइट कर लें अब ही हम इसको टाइट कर लेते हैं फटाक से और हमें कनेक्शन जैसे कि आपको बता थे इसी में करना इसी दोनों में उपर और नीचे में कोई भी आप न्यूटल फेस किसी में भी लगा सकते हैं चलिए यह हमारा एक हो गया अब हम दूसरा लगाएंगे दूसरा भी हमने टाइट कर लिया है कितना अच्छा वर कर रहा है अब देख सकते हैं एक दम फूर इस पूड़ में चड़ आए और हमारे चैनल को सब्सक्र